हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि Phonepe ऐप से हम रिचार्ज कैसे करें। इस तरीके से आप किसी भी सिम में रिचार्ज कर सकते हो आसानी से। आइए जानते हैं। सबसे पहले अपने फ़ोन में Phonepe एप्लीकेशन को ओपन करें और अगर आपने इस पर लॉक लगा रखा है तो उसे ओपन कर लीजिएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे मिलेगा recharge and pay bills option के अंदर मोबाइल रिचार्ज, इस पर आपको टच करना है और आपके पास ऐसा पेज आएगा। यहाँ पर आपको मिलेगा सर्च बाय नंबर और नेम। यहाँ पे आपको उस व्यक्ति का नंबर या वो नंबर डाल देना है जिस पे आप रिचार्ज करना चाहते हो। मैं अपना नंबर एंटर करता हूँ। तो मैंने अपना नंबर एंटर करा है आधा और मेरे फ़ोन में सेव है तो मैं इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ। पूरा नंबर आप एंटर करोगे तो आपके पास जो नंबर है आ जाएगा, ऐड करिएगा। यहाँ मेरा नंबर शो करा रहा है जो कि मैंने छुपा रखा है। अब यहाँ पे इसे ऊपर की तरफ करिए। देखिए अगर आपकी सिम कोई और सी है, वैसे तो ऑटोमेटिक सिलेक्ट कर लेगा ये। अगर आपकी सिम कोई और सी है तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो, जैसे कि we prepaid, मेरा Vi Sim है तो मैंने वी करा है, ऑटोमेटिक हो गया है, कुछ करने की ज़रूरत नहीं होती है। सिम कहाँ की है वो सिलेक्ट करिएगा, मेरी दिल्ली एनसीआर की है तो ऑटोमेटिक सिलेक्ट हो चुका है। अब आप कितने वाला रिचार्ज करना चाहते हो देख सकते हो। तो सबसे पहले आएगा मेड फॉर you, इसमें अगर आपका कोई ऑफ़र होगा तो यहाँ पे दिखाएगा, वरना आपको कोई प्लान चाहिए तो आप यहाँ से ऐड कर सकते हो, जैसे कि plan voucher, international roaming, talk time, voice combo, entertainment, unlimited data, cricket. तो यहाँ पे पॉपुलर वाले में होगा या 100 यहाँ पे मेड फॉर you वाले ऑप्शन में होगा, इसमें चेक करिएगा। तो यहाँ पे मैं ये वाला करूँगा 155 वाला। इसमें क्या आ रहा है कि इसमें मुझे 28 दिन की वैलिडिटी मिल रही है। मैं नेट इस्तेमाल नहीं करता इस सिम से, जो जियो सिम से इस्तेमाल करता हूँ मैं। तो यहाँ पे एक एक सौ उनासी वाला आ रहा है, पर सेम चीज़ें हैं, पर मुझे ये ऑफ़र मिल रहा है 155 में भी मिल रहा है, देख सकते हो। एक सौ उनासी में भी लगभग सेम ही चीज़ है यहाँ पे, और यहाँ पे शायद एसएमएस की कमी है बस। तो मुझे एसएमएस तो करने नहीं है, तो 155 वाला सिलेक्ट करता हूँ मैं। इसके बाद यहाँ पे आपका नंबर आ जाएगा ऊपर, उसमें क्या-क्या चीज़ें मिलेंगी यहाँ पे शो करा देगा। प्रोसीड टू पे वाले ऑप्शन पे टच करिएगा। देखिए यहाँ पे कह रहा है प्लेटफॉर्म फ़ी। अब आप Phonepe Se, अगर आप पेटीएम, Phonepe या किसी से भी रिचार्ज करते हो तो प्लेटफॉर्म यानी कि जो एप्लीकेशन है वो अपनी फ़ीस लेता है 1 रुपये या 2 रुपये, क्योंकि इनको कुछ ज़्यादा बचता नहीं है और यहाँ पे 1 या 2 रुपये आपका चार्ज एक्स्ट्रा लगता है। पे ऑप्शन पे टच करिएगा, थोड़ा सा वेट करिएगा, आपके पास आपका यूपीआई पिन पूछेगा। मैं अपना यूपीआई पिन एंटर करता हूँ, आपको स्क्रीन ब्लैक दिखाई दे रही होगी।
फिर राइट ऑप्शन पे टच करिएगा और आपका पेमेंट होने लग जाएगी। तो मेरा रिचार्ज हो चुका है, आप देख सकते हैं मुझे नीचे मैसेज भी आ चुका है, पॉपअप मैसेज होता है, ये मैसेज भी आ चुका है और ऊपर मेरे पैसे भी कट चुके हैं। ऐसे आप भी रिचार्ज कर सकते हो। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।